हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professionalbeautyworld में। कैसे हैं आप सब? सो, काफ़ी लोगों के कमेंट आते हैं कि क्या myfair cream यूज़फुल है, क्या इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्या ये सेफ़ है फेस के लिए। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, myfair cream जो है इसमें यूज़ हुए हैं मोमेटासोन, ट्रेटिनोइन एंड हाइड्रोक्विनोन। सो ये किस तरह से वर्क करते हैं सबसे पहले हमको ये जान लेना ज़रूरी है। सो, देखिए आप ये क्रीम अगर यूज़ करते हैं तो इसके काफ़ी साइड इफ़ेक्ट हैं। सो डॉक्टर अगर आपको रिकमेंड करते हैं तभी आप ये क्रीम यूज़ कीजिए, एंड यूज़ करते हैं तो जो भी प्रिकॉशन आपको डॉक्टर ने बताई है वो आपको यूज़ करनी है। आपको ये क्रीम हमेशा नाइट में यूज़ करनी है, डे में यूज़ नहीं करनी है। डे में आपको सनस्क्रीन कंपलसरी लगाना है। जो भी आपका अफेक्टेड एरिया है वहाँ पर ये क्रीम लगाएंगे, लेकिन आपका फेस एंड आपके हैंड्स दोनों वॉश होने चाहिए, ड्राई होने चाहिए। उसके बाद में आप ये क्रीम अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद में आपको सन के कांटेक्ट में नहीं जाना है एंड सनस्क्रीन आपको कंपलसरी लगानी है। फिर भी आपको अगर कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र आता है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। आ, या तो वो खुद ठीक हो जाता है साइड इफ़ेक्ट जैसे कि साइड इफ़ेक्ट जैसे कि आ, आपको रेडनेस हो सकती है, जलन हो सकती है, खुजली हो सकती है, आपकी स्किन पीलिंग हो सकती है, आपकी स्किन पतली हो सकती है, आ, या बहुत ज़्यादा रेड रेड रेशेज़ आपके फेस पे हो सकते हैं। तो ऐसे अगर आपको दिखाई देते हैं साइड इफ़ेक्ट तो कुछ टाइम में या तो ये ठीक हो जाते हैं, और अगर नहीं ठीक होते हैं तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाना है और डॉक्टर आपको उसके हिसाब से रिकमेंड करेंगे और ये ठीक हो जाएंगे उसके बाद में। ओके, सो ये कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है, लगाने के मतलब कब लगानी है, कैसे लगानी है, एंड अगर प्रॉब्लम होती है तो किस तरह से उसको फेस करना है। ओके, सो मोस्टली हम यूज़ करते हैं इसको मेलाज्मा के ट्रीटमेंट में। मेलाज्मा जो कि हमारे बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन होती है, आ, उसके ट्रीटमेंट में हम ये क्रीम यूज़ करते हैं और रियली वैसे इफ़ेक्टिव है, लेकिन हमको टू टू थ्री वीक से ज़्यादा ये क्रीम यूज़ नहीं करनी है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा आप यूज़ करेंगे तो फिर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। तो एक टाइम पीरियड तक आपको इसको यूज़ करना है, उसके बाद में धीरे धीरे आपको इसको छोड़ देना है। ओके, सो देखिए यहाँ पर कुछ पिक्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो कि आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से हमारे स्किन पर वर्क करती है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हमारी स्किन की ये सॉल्व करती है। ओके, सो उम्मीद करती हूँ गाइस कि वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.